इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I am very sure आप सब बेहतरीन होंगे। सो, बच्चों, आज मैं एक बहुत बड़ी दुविधा आपकी सॉल्व करने वाला हूं और ये आई एम वेरी श्योर कि इस प्रोविजन को बहुत सारे बच्चे रॉन्गली इंटरप्रीट करते हैं। Let's have a discussion. So बच्चों, 165, सेक्शन नंबर 165, नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप। चलिए अब मैं यहां पे आपको बता दूं, सबसे पहला बच्चों, Public Company as per 2 clause 71। आपको पता होगा कि Public Company को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एक जो Private Company नहीं है और दूसरी एक ऐसी Private Company जो ऐसी कंपनी की सब्सिडरी है जो Private Company नहीं है। जो Private Company नहीं है मतलब जो पब्लिक है, मतलब एक ऐसी Private Company जिसकी होल्डिंग कौन है, ऐसी कंपनी जो प्राइवेट नहीं है मतलब Public Company, ठीक है। और इस प्राइवेट को हम क्या मानते हैं, इस प्राइवेट को हम डीम्ड पब्लिक मानते हैं। डीम्ड पब्लिक के ऊपर मेरा सारा डिस्कशन, आधे घंटे का डिस्कशन है, पूरी हिस्ट्री उसकी जो है आप यूट्यूब पे वो वीडियो फाइंड कर सकते हैं, डीम्ड, अ, डीम्ड Public Company करके उसका टाइटल है। सो बच्चों, एक सिंपल सी चीज है कि अगर एक Private Company पब्लिक की सब्सिडरी हो जाए तो that becomes deemed Public Company, right. अगर हम इसका उल्टा कर दें, व्हाट डू वी डू, इसका जस्ट ऑपोजिट कर दें। मान लीजिए प्राइवेट लिमिटेड, मिसाल के तौर पे X limited, sorry X private limited holding company है और इसकी सब्सिडरी है वाई लिमिटेड। सो बच्चों, अगर Private Company, अगर Private Company is the holding company and subsidiary is the Public Company, तो what would be the status of this Private Company? इस Private Company का स्टेटस क्या होगा बच्चों? आई एम वेरी श्योर कि बहुत सारे इंटरव्यूज में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप मुझे बताइए क्या स्टेटस होगा। देन मैंने क्लास में पूछा तो किसी ने मुझे बताया कि सर सेक्शन नंबर 165 के हिसाब से अगर Private Company, अगर Private Company Public Company की होल्डिंग है, अगर Private Company Public Company की क्या है, होल्डिंग है, तो इस प्राइवेट को भी डीम्ड पब्लिक माना जाएगा बच्चों। 165 में ऐसा लिखा है, मेरे एक स्टूडेंट ने कहा और बोला सर आप टेंशन मत लो, आप हमेशा के लिए मत मानो, आप सिर्फ मानोगे सेक्शन नंबर 165 में for the purpose of counting of directorship. मैंने बोला दोस्त ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, this can not be possible. Sir क्यों पॉसिबल नहीं हो सकता? मैंने बोला कि बॉस आपने वर्डिंग्स उसकी अच्छे से नहीं पढ़ी है, सेक्शन 165 के अंदर जो प्रोवाइजो है, जो एक्सप्लेनेशन है, आपने उसकी वर्डिंग अच्छे से नहीं पढ़ी है। वर्डिंग क्या बोलता है बच्चों, if you could see 165 subsection 1, क्या बोलता है, इस एक्ट के कमेंसमेंट के बाद no person shall hold office as a director including any alternate directorship in more than 20 company. Proviso बोलता है और 20 में से maximum number of public company in which person can be appointed as director shall not exceed 10. So maximum 20 और इस 20 में से 10 क्या हो सकती हैं, पब्लिक हो सकती हैं। अब आप लोग मुझे यहाँ पे ये बोलते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ये बोलते हैं कि सर ये जो एक्सप्लेनेशन है, दिस एक्सप्लेनेशन सेज कि अगर एक पब्लिक सब्सिडरी है प्राइवेट की तो ऊपर वाली प्राइवेट को भी डीम्ड पब्लिक मानते हैं। बच्चों ये सरासर गलत है, ऐसा कुछ भी एक्सप्लेनेशन में नहीं लिखा हुआ है। एक्सप्लेनेशन क्या बोलते हैं आप देखिए, for counting the limit of public companies in which person can be appointed as a director. बच्चों ये बोल रहे हैं फॉर जब आपको Public Company की लिमिट काउंट करनी है, मतलब जब आपको इन 10 कंपनीज की लिमिट काउंट करनी है, Public Companies की लिमिट काउंट करनी है, डायरेक्टरशिप इन Private Companies, मतलब आप अगर डायरेक्टर हैं Private Company में, जो क्या है, जो Private Company होल्डिंग है, जो Private Company होल्डिंग है उसको आप क्या करोगे, इंक्लूड करोगे। तो ये प्रोविजन सिर्फ ये बोल रहा है कि अगर आप इस Private Company में जो पब्लिक की होल्डिंग है, यहाँ पे अगर कोई बंदा डायरेक्टर है तो वो इन 10 पब्लिक की लिमिट में आ जाएगा। ये सेक्शन कहीं पे भी नहीं बोल रहा है, ये प्रोविजन, ये एक्सप्लेनेशन कहीं पे भी नहीं बोल रहा है कि यहाँ पे कोई डीम्ड Public Company बन जाती है। अगर कोई Private Company किसी पब्लिक की होल्डिंग है तो वो डीम्ड पब्लिक बन जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दिस इज ऑल बुलशिट। अगर आपके दिमाग में तो ऐसा निकाल दीजिए। It is just for the purpose of counting the number of directorship in public company. I hope it makes a sense. Please आप मुझे बताइए आप इस बारे में अभी तक क्या सोच रहे थे, कमेंट करके बताइए। Thank you so much, God bless you.